कि arkadaşlar नमस्कार र राम राम य childish है कितनी कमाई है आप एक महीं में किपनी कमाई यह बाद जरूर देखे और इस वीडियो को शेर करें लाइक करें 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 और हमारे चनल को सब्सक्राइब करें तो प्रस पालक भाईओ आज आपका टोपिक है कि एक बहुत से कितनी कमा यह एक महीन में तो आज हम सरवात करेंगे और हम आज आपको यह चिकाएंगे कि एक से आप कितना रूपर कमा सकते हैं और आपको तक बंख और आपको आपको रेहाएं और शेयल करना और कि क मइयन को सबहरे मैं यह बताओं हो कि आजका समय चल रहा है आपको कम से कम 2000 के आसपास आपको 222 किमत है और आजका समय है जो 80 से 90 जार से कम आपको बेंस नहीं मिलेगी आपको 12 लिटर दिन बर का आप अपने एक बेंस का दूर निकाल पाएंगे किसान साथियो वो भी अच्छी नसल की बेंस मिलेगी और बहुत ही बड़िया एक टाइम का 6 लिटर दूर ना चाहिए आपकी बेंस का दिन बर का आप अपने एक बसू का 12 लिटर दूर निकालना दिन बर में तो मैं आज आपको बताऊँगा जिए 15 कितने कम है तो सुरुआज अब करते सबसे पहले आपको 80,000 से बैंस कम नहीं मिलेगी 80,000 से कम आपको बैंस नहीं मिलेगी किसन साथियों को 12 लीटर दिन पर का आपकी बैंस के दूर्द होना चाहिए तो अब हम गोना करेंगे 12 को कि आपका पसु एक महीने में कितना दूर्द दे रहा है तो पसु पलक भाईयो आपका पसु एक महीने में 360 लीटर दूर्द दे रहा है 360 लीटर दूर्द दे रहा एक महीने में तूर्द दे वो 50 रूपी लीटर से कम नहीं जाएगा हम मानते 50 रूपी लीटर अब हम 50 को 360 से गुना करेंगे कि एक महीने में कितना रूपिय बन रहे हैं हमारे दूद के पस्पलक भायो हमने 360 से 50 से गुना कर लिया तो आपके एक बैस का महीने का दूद हो रहा है 360 और हमने इसको 50 से गुना किया तब आपके 18,000 रूपिय एक महीने के बन रहे है एक महीने के एक महीने के आपके एक मेंस का दूध होड़ा इक वर्था रूत का क्या करेंगे इन पैना से आपको दाना कितना खिलाना लूंपय की लान Mmm कितना क्रपा चारा कितने उस्फखचे लका कितना रूत हो है और आप अपने पसु को दिन बर में कितना केजी राचारा और सुका चारा खिलाना है तो किस्ञा साथ इओ आपके ये स्मयस में आ गया कि आप अपने एक बैस के दिन बर का वाल लिटर दूद हो रहा है और महीने का 360 लिटर दूद हो रहा है कि आप अपने एक पसु को दिन बर में कितना केजी दाना खिलाओंगे अभी जो मेंगा चल रही है उसके हिसाफ से हम बात करेंगे कि 35-30 रुप्य के बीच में आपको बजार में दाना मिलेगा खल की रेड हम बात करेंगे जो कपाशा की ख़ड़ाती हो आपको 35-30 रुप्य क की किलों की बीच में कल रही है आप ख़ड़ा सकते है तब्म कर पश्रस का गौल्ड तो गट्टे हो ओगे घूंप का दल्या Ke J 03 तो अपने पनी पश्रस कोको दाना खिला हो गे अब पाच केजी को तीन जमेघा की क्रेंगे कि अभी महेंगाए के बात कि तीस उर्पे मिनिमम हम मानते हैं कि आपको बजार में दाना मिलेगा पस्तू के तो तीस उर्पे किलो आपको बजार में अपने पस्तू का फिड मिलेगा अब हम इसको आस से गुणा करेंगे तीस को आप एक दिन में अपने पज़ु को सुरूपय का दाना खिला रहे हैं अब हम बात के रहेंगे कि आप एक महिने में आप पशु को कितने रूपय का दाना खिला रहे हैं प्रसू पालक भायो आप를's to $ Queen सुर्पे का आप अपने प्रसू को दाना खेला रहे जाने कि 4000 500 प्रसू को ए मंईनें ना खेलार है सुर्प Woo और फ्रसू का तेल के अग्यों क्योंकि आप फ स्रसू का तेल खिलाओंगे तो आपका प्रसू उच्छा दूदद देगा अच्छी फेंट आएगी कोल्डे दू देगा और एग हजार रुपे का हम सरसु का तेल मान लेते महीने क्यों कि सो ग्राम आप अपने पसु को दिन बर में खिला सकते हैं सो ग्राम तेल सरसु का तो अगली बात करेंगे कि कि यह पने पसु को हरा चारा कितना खिलाना दिन बर में और सुका हर चारा कितना खिलाना तो पसु काप डेरी program की अपना फर-माउस चाड़ कर सकते हैं आपके पास जमीन और अच्छा पान यह तो आप अपने खयत पर हरा चारा बहिए और पशी खिला सकते हैं बादार 20 को भजार से हरा लShow 我गा है तो आप एक दिन उस को एक कि अप दिन 이죠 को शुका चारा खिला पाऊगे और अच्छा होगा क्योंकि अगर आप पने खेट पर हरा चारा भोएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा बिंद्पिट मिलेगा तो हम हम स्रीब बात करेंगे कैं實iska के पाऊधार पांसुर पेगी 4500 आप फिड हो गया और हजार रुपे का शुर्शुवा तेल खिला रहें जाने की आपका एक महीने का कुल मिला के खर्च हुआ 5500 रुपे आप अपने पसो को एक महीने का फिट और तेल खिला रहे अब हम बात करेंगे कि आपको 18000 से 5500 रुपे माइनस करने हैं हमने माइनस किया अड़ारा जार से पांट जार पांसो तो फिर किसांद प्रसुपलक भायो आपकी तो एक मैने की बचत है वह आ रहे है बारा जार पांट सुर्पे आप मत एक बैंस से 12500 फिर कमा सकते हैं एक मैं से बहुत आसानी से एक प्रसुपलक भायो जितने भी नई प्रसुपलक भायो उनका डेरी पारम सपलक कराना और उनको नई नई शटिक सी जानकारी देना की डेरी पारम को मनेजमेंट कैसे करें देखवाल कैसे मेरे प्यारे प्रसुपलक भायो आज का वीडियो कैसा रहा आज का टोपिक कैसा रहा अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो यार वीडियो को शेयर करें लाइक करें और कमेंड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जितने भी न प्रोसेस आप इस वीडियो को दोबारा देखेंगा अगर समझ में नहीं आता तो आपको ये वीडियो अच्छी तरह से समझना है और अच्छी शुरुआत करनी है और हम अगला वीडियो बहुत जल्द लेके आएंगे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और केमेंट करना न